Somnath Mandir भारत के सबसे प्राचीन और ऐतिहासिक मंदिरों में से एक है। भगवान शिव का यह मंदिर भारत के पश्चिमी तट पर Gujrat प्रदेश के सौराष्ट्र में प्रभास क्षेत्र में स्थित है। यह मंदिर बारह ज्योतिर्लिंग में से सबसे पहला ज्योतिर्लिंग माना जाता है, जिसके बारे में बहुत से महाग्रंथों में भी विस्तार से बताया गया है। Gujrat के सबसे लोकप्रिय पर्यटन स्थल में से एक Somnath Mandir की खूबसूरती देखते ही बनती है। भगवान शिव को समर्पित इस मंदिर का इतिहास और इसकी अद्भुत कला ही देश ही नहीं बल्कि विदेश से भी भारी पर्यटकों को अपने ओर आकर्षित कर पौराणिक मान्यताओं के अनुसार बताया जाता है कि चंद्रदेव ने इस मंदिर में भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए तपस्या की थी। दरअसल, चंद्रदेव की शादी प्रजापति दक्ष की 27 पुत्रियों से हुई थी, लेकिन वे उन सब में से सबसे सुंदर रोहिणी से प्रेम करते थे। प्रजापति दक्ष से अपनी बाकी की बेटियों के साथ हो रहा यह अन्याय सहन नहीं हुआ, जिसके चलते उन्होंने चंद्रदेव को यह श्राप दे दिया कि उनकी चमक प्रकाश धीरे धीरे समाप्त हो जाएगा। इस श्राप का असर जैसे ही शुरू हुआ वैसे ही चंद्रदेव का प्रकाश कम होने लगा। राजा दक्ष के श्राप से मुक्ति पाने के लिए चंद्रदेव को भगवान शिव की आराधना करने के अलावा और कोई उपाय समझ नहीं आया, जिसके बाद उन्होंने भोलेनाथ की उपासना की। भगवान शिव उनकी आराधना से प्रसन्न हुए और उन्हें दक्ष के श्राप से मुक्त कर दिया। उसके बाद सोमचंद्रदेव ने उस स्थान पर भगवान शिव के इस मंदिर का निर्माण करवाया और ऐसे इस मंदिर का नाम सोमनाथ पड़ा। वेद पुराणों में साफ तौर से इस बात का उल्लेख किया गया है कि Somnath Mandir का निर्माण स्वयं चंद्रदेव ने किया है। इतिहास की बात की जाए तो ऐसा बताया जाता है कि अल बरूनी नामक एक अरब यात्री ने अपने यात्रा के वृतांत के समय इस मंदिर का बखान किया था, जिसे सुनने मात्र से ही अफगानिस्तान का शासक महमूद गजनवी इतना अधिक प्रभावित हो गया कि उसने अपने 5000 सैनिकों के साथ मिलकर से 1024 में Somnath Mandir पर हमला कर दिया। महमूद गजनवी ने न सिर्फ मंदिर को पूरे तरीके से नष्ट कर दिया बल्कि मंदिर की सारी संपत्ति भी लूट कर ले गए। ऐसा माना जाता है कि उस समय मंदिर में हजारों के संख्या में लोग पूजा अर्चना कर रहे थे और गजनवी ने एक एक कर सभी का कत्ल करवा दिया और सारी संपत्ति लूटकर वहां से भाग गया। मंदिर के नष्ट होने के बाद Gujrat के शासक राजा भीम और मालवा के राजा भोज ने मिलकर इस मंदिर का पुनर्निर्माण कराया। इसके बाद साल बारह सौ सत्तानवे ने दिल्ली सल्तनत ने Gujrat पर हमला बोल दिया, जिसके बाद Gujrat उनके हिस्से में आ गया और तब Somnath Mandir को पांचवी बार गिराया गया। सन 1702 में मुगलों के शासक औरंगजेब ने एक आदेश जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि यदि कोई भी हिंदू इस मंदिर में पूजा के लिए जाएगा तो इस मंदिर को पूरे तरीके से तोड़वा दिया जाएगा, और चार साल बाद यानी सन 1706 उसने यही किया और Somnath Mandir को पुनः गिरवा दिया। आज जिस Somnath Mandir में हम भगवान शिव के दर्शन को जाते हैं, उसका निर्माण भारत के पूर्व गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कराया था, जिसके चलते मंदिर के एक हिस्से में उनकी एक प्रतिमा भी स्थापित की गई है। इसके बाद भारत के पूर्व राष्ट्रपति ने सन उन्नीस सौ पचानवे में इस Somnath Mandir को देश के नाम समर्पित कर दिया था। भारत के सबसे लोकप्रिय शिव मंदिर होने के कारण इस मंदिर की एक नहीं बहुत सारी विशेषताएं हैं और यही वजह है कि देश विदेश से भी लोग इस मंदिर को देखने के लिए आते हैं। आइए एक नज़र डालते हैं इस मंदिर से जुड़े कुछ रोचक तथ्यों पर। Somnath Mandir की चोटी की ऊंचाई 150 फीट लंबी है।
Somnath Mandir में मौजूद शिवलिंग में रेडियोधर्मी गुण पाए जाते हैं, जो जमीन की ऊपरी सतह पर संतुलन बनाए रखने में मददगार है। Somnath Mandir के दक्षिणी भाग में स्थित समुद्र के किनारे के एक स्तंभ है, जिसे बाण स्तंभ के नाम से भी संबोधित किया जाता है। मंदिर के किनारे पर हिरण, कपिला और सरस्वती नदियों का संगम होता है, जिसे त्रिवेणी के नाम से जाना जाता है। माना जाता है कि जो भी इसमें स्नान करता है वह सभी पापों से मुक्त हो जाता है। Somnath Mandir के क्षेत्र को पहले प्रभास क्षेत्र के नाम से जाना जाता था। साथ ही पौराणिक कथाओं के अनुसार माना तो ये भी जाता है कि भगवान श्री कृष्ण ने इसी स्थान पर अपने शरीर का त्याग किया था। मंदिर के सबसे ऊपरी भाग में लहराती हुई ध्वजा की अगर बात की जाए तो ये 27 फीट ऊंची है। साथ ही यहाँ स्थित कलश का भार लगभग 10 टन है। Somnath Mandir अपनी वास्तुकला के कारण भी बहुत प्रसिद्ध है, जिसके चलते लाखों की संख्या में पर्यटक यहाँ आते हैं। इसके साथ शाम को साढ़े सात बजे से लेकर रात साढ़े आठ बजे यहाँ एक विशेष लाइट एंड साउंड शो चलता है, जिसमें इस मंदिर के इतिहास के बारे में बताया जाता है। श्रद्धालुओं के लिए Somnath Mandir के पट सुबह छह बजे से लेकर रात के नौ बजे तक खुले रहते हैं। इस मंदिर के आरती की भी बहुत लोकप्रियता बताई जाती है। आपको बता दें, Somnath Mandir में तीन बार आरती की जाती है।